दाल बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप मूंग दाल, आधा कप चना दाल, आधे कप से थोड़ी कम हरी दाल। अब इन दालों को धो के अच्छे से हमें बॉईल करना है। इसके लिए कुकर की दो तीन सीटी के बाद में हमें गैस की फ्लेम कम कर देनी है और पाँच मिनट के लिए रखना है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करके लेना है हमें जीरा, आधा चम्मच गरम मसाला, इसके बाद दो कटे हुए टमाटर, एक हरी मिर्ची। अगर आप चाहें तो टमाटर से पहले प्याज लहसुन भी डाल सकते हैं। अब डालेंगे नमक, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करके हमें मैश करना है। अब हमें हमारी दाल को अच्छे से मिक्स करके मैश करना है। अब हमें हमारी दाल में इस ग्रेवी को मिलाना है और पाँच से दस मिनट अच्छे से बॉईल करके पकाना है। और लास्ट में हम इसमें देंगे घी और लाल मिर्ची का तड़का। हमारी दाल बनके रेडी है। अब बाटी बनाने के लिए लेंगे हम दो कप गेहूं का आटा, आधा कप सूजी, इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक चम्मच तेल और नमक। अब इसमें पानी डाल के हमें टाइट आटा गूंथना है। अब हम आटे की छोटी-छोटी लोइयाँ लेंगे और इसे हाथों के बीच घुमाते हुए इसे गोल शेप देंगे बाटी की तरह। आप चाहें तो मसाला बाटी भी बना सकते हैं, जिसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दी है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसी तरीके से हमें सारी बाटी रेडी करके रखनी है। अब हम इन बाटियों को बाटी बर्तन पे सेकेंगे। हमें इसे पंद्रह या बीस मिनट के लिए मीडियम या स्लो फ्लेम पे सेकना है और साथ ही इसे बीच-बीच में चेक भी करना है। अब हमारी बाटियाँ सेक चुकी है। अब एक कढ़ाई में हम गरम करेंगे घी और उसमें डाल देंगे हम बाटियाँ।
और इन बाटियों को हम फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक। हमारी dal bati रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। You can also find me on Instagram as Jaipuri Chatori. Thanks for watching my video.